सब्सक्राइब कीजिए पासी चैनल को साथी प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए वेलकम बैक गाईज मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त तनी कुमार और आपका हमारे यूटूब चलन पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है यूनिरी ट्रैक्ट इंफेक्शन जिसे शोट में यूटियाई कहते हैं और हिंदी में मुत्र मार्ग में संकर्मन कहते हैं और गाइज ये समस्या महिलाओं में और पुर्षों में समानतर होती है लेकिन महिलाओं में ये समस्या पुर्षों के मुकाबले ज़्यादा देखी जाती है और गाइज जिस भी व्यक्ति को UTI मतलब की Unary Tract Infection होता है उसे ही पता होता है कि उसे किस-किस परकार की कटनाईयो का और परेशानियों का सामना करना पड़ता है चाहे वो यूरीन पास करते टाइम जलन का महसूस करना हो मतलब की Burning Sensation हो या फिर High Grade Fever का आना हो जो की समानेता ठंड लगने के बाद होती है या फिर बारी-बारी यूरीन को पास करने की अर्ज महसूस करना हो यानि की बारी- यूरीन का बहुती कम क्वांटिटी में आना या फिर Lower Back Pain का होना मतलब की कमर के निचे पेन का होना या फिर Lower Abdomen Pain जो की Pubic Bone के पास में होता है और यूरीन की जो स्मेल है वो भी बहुती ज़्यादा गंदी आती है जो की यूरीन में infection होने को दर्शाती है साथ ही यूरीन का Cloudy Color का आना जो की समानयता Pust Cell के होने का संकेत है या फिर कई लोगों को यूरीन डार्क येलो कलर का या ओरेंज कलर का या चोकलेट और ब्राउन कलर का आता है जो की समानया यूरीन में Blood के होने का संकेत होता है तो गाइज ऐसी कुछ समस्याएं होती है जिन लोगों को यू किलर दवाईयां खानी पड़ती हैं साथ ही उनका कोर्स भी पूरा करना पड़ता है जो की काफी लंबा होता है तो गाइज इस परेशानी से साथ ही यूरी ट्रैक्ट इन शुटकारा पाने के लिए आज मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन बताने वाला हूं जिसकी मातर एक सिंगल डोज ही काफी है आपके किसी भी तरहा के यूण्री ट्रैक्ट इन श्डुस आइकक्षिं कोर्च करेदी के लिए तो गाईज आज हम इस वीडियो में फोस्फोसिन सेचट के बारे में फुली डिटेल में बात करेंगे तो पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि किन कारणों के कारण हमें यूनिरी ट्रैक्ट इंफेक्शन होता है फिर मैं आपको इस सेचट के प्राइज रेट इसकी कमपनी इसके कॉमपोजिशन के बारे में बताऊंगा फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका मेकिनिजम ओफ एक्शन क्या है मतलब की मोड ओफ एक्शन क्या है ये कैसे बिमारी को खतम करता है कैसे आपका unary tract infection ये ठीक करेगा फिर मापको बताऊंगा कि आपने इस sachet को कैसे लेना है तो गाइस ये पार्ट काफी important है तो इस पार्ट को आप बिल्कुल भी skip मत करना फिर मापको बताऊंगा कि इस sachet से आपको किस-किस परकार के side effects देखने को मिल सकते हैं और वीडियो के लास्ट ने बताऊंगा कि इस सेचेट को यूज करते टाइम आपको किस किस परकार की सावधानिया बरतनी है तो गाइस ये सब बातें आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो जाड़ा टाइम वेस्ट निकरते लेट्स डाइब इन्टु इट तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको वो कारण बताता हूँ जिसके कारण लोगों को समानेता यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन मतलब की यूटी आई होता है तो गाइस सबसे बड़ा कारण है बोडी का डिहाइडरेट रहना मतलब की आपका बहुती कम मातरा में पानी का पीन और ये गाइस मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जितने भी लोगों को मैंने अभी तक यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन होते हुए देखा है वो लोग अकसर बहुती कम मातरा में पानी पीते थे जिसके कारण वो यूटी आई मतलब की यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन का शि उनको यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन होने का रिस्क बहुती जादा होता है इसलिए होस्पिटल में भी आपने देखा होगा कि जिन लोगों को कैथेटर डला होता है उन्हें जल्दी से जल्दी कैथेटर को रिमूव करवाने की सलहा दी जाती है और गाइस जो तीसरा कार कारण है कि महिलाएं ज्यादा समय तक यूरीन को होल्ड रखती है एक्शली गाइस यूरीन को पास करते टाइम एक प्रैवर्सी चाहिए होती है जो महिलाएं जोब करती है ओफिस में या फिर जो ट्रैवल करती है उनको ज्यादा समय तक यूरीन को होल्ड करके रखना पड है तो इसके काफी ज़्यादा चांसिज हैं कि आपको यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन के शिकार हो सकते हैं और जो पांचवा कारण है वो है प्राइवेट एरिया का हाईजीन ना रखना जो लोग साफ सुथरा नहीं रखते अपने प्राइवेट पार्ट को उनको यूनरी ट इंफेक्शन होता है क्योंकि महावारी के टाइम हाईजीन रख पाना काफी मुश्किल हो जाता है जिसके कारण बैक्टिरिया को अपनी ग्रोथ करने का सोर्स मिलता है और महिलाएं जो हैं यूनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन की शिकार हो जाती है तो यह कुछ कारण थे जिनक कि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चलेंग पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो गाइस वीडियो करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इसका जो रेट है वो कितना है तो गाइस इसका जो प्राइज है वो 279 रूपीज का है और जो इसकी कम पोजीशन है वो है फोस्फो माइसीन ट्रोमेटा मोल जो कि आपको तीन गराम में मिलता है साथ ही अगर आपको यह फोस्फोसीन के सेचट अगर आपको नहीं मिल रहे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक आउट कर लेना वहां पर मैंने पूरी की पूरी एक लिस की आगे बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की मतलब की यह काम कैसे करता है तो गाइस इसके अंदर आपको फोस्फो माइसीन मिलता है जो कि ब्रोड स्पेक्ट्रम सिंथेटिक एंटिबाइटिक है जो की ग्राम पोजिटिव और ग्राम नेगिटिव बैक्टिरिया को मार बैक्टिरिया के इसके अग忘 Ujunary ट्रैक्टिया को मिलता है एक बार आप मुझे पर विश्वास करके एक बार सेचेट को ट्राइब करके देखना और आपको दूसरे तीसरे दिन में ही आपको जो आपके साइनोगं उस नस्से ना यूनरी ट्रैक्टि इन सब्स को कम होते हुए नजर आएंगे इस साथ को लेने के बाद जो की दूसरे या तीसरे दिन में होता है तो गाइज यह तो बात थी इसके मैकनिजम आफ एक्षन की बात आगे बात करते हैं कि आपने इस साथे पानी से लेना है पानी को अपने घरम नहीं लेना और इसके अंदर आपको एक पूडिया मिलती है इनो के टाइप की और आपने जो पानी लेना है वो आपने 100 ml लेना है और उसके अंदर आपने पूरी की पूरी जो सैचेड है मतलब की जो पूडिया है वो डालनी है और 3-4 सैकिंड के अंदर वो पूरी डिजोल हो जाएगी औ और आपने इंस्टेंटली ही उसको पीना है, पूरा का पूरा पानी आपने पीना है. तो गाइस यह तो तरीका था कि आपने इस सैचेट को कैसे लेना है और गाइस जो मैं मेरे पेशेंट्स को एड़िवाईज करता हूँ, कि वो किस परकार इस सैचेट को लें, तो गाइस मैं मेरे जो पेशेंट है उनको रात के समय सोने से पहले बोलता हूँ कि वो एक बार यूरीन को पास कराएं ताकि उनका जो यूरी ब्लैडर है वो खाली हो जाएं उसके बाद वो 100 एमल पानी लें और उसके अंदर इसको डालें और फिर वो पी जाएं और ओवर न इसे है यह उनिरी ट्रैक्ट इंफेक्शन को डिट करने के लिए तो घयदी तो तरीका था कि आपने की आगे बात करते हैं कि आपने इस सेचेट को यूज करते टाइम किस किस परकार की सावधानिया बरतनी हैं तो गाइज अगर आप एक breastfeeding मतर हैं तब आप इस सेचेट को यूज ना करें साथ ही आप अगर liver disease, kidney disease या heart के patient हैं तब भी आप इस सेचेट को यूज ना करें आप इस सेचेट को यूज करते समय एक बार अपने doctor से consult कर लें गाइज एक popular question है जो की इस सेचेट से related पूछा जाता है वो है क्या इसे pregnancy के time यूज कर सकते हैं तो गाइज ये जो medicine है ये category B की medicine है तो आप इसे बे निश्चिन्थ होकर pregnancy के time यूज कर सकते हैं लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हो तो आप अपने doctor से एक बार इस बारे में consult कर लें तो गाइज आज की जो हमारी वीडियो थी वो फोस्फोसिन सेचेट के उपर थी और मैंने हर topic को cover करने की कोशिश करी है लेकिन फिर भी अगर आप किसी भी तरह का कोई question पूश्चन पूश्चन चाहते हो तो आप हमें comment कर सकते हैं तो गाइज मुझे दीज़े ज़दत मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक interesting topic के साथ तब तक के लिए stay healthy, stay fit झाल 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 झाल